इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना के खाजकला थाना छेतर के गुजरी बजार के पास का है जहां पर एक गेसिंग का अड़ा फल फूल रहा था वहीं पटना सीटी डेसपी टू डॉक्टर गॉरब कुमार ने पहुंचकर उस अड़े पर मारा छापा और कई लोगों को गिरफतार किया है साथ में वहां से गेसिंग खेलाने वाले कई कागजात कूपन समेथ बरामत हुए हैं वहीं पटना सीटी डेसपी टू गरब कुमार जो है अपने दलवल के साथ पहुंच गे थे और पहुंचकर उन्होंने गेसिंग के अड़ा पर जो है मार दिया छापा आप बता दें कि यह गेसिंग का अड़ा जो है पटना सीटी में काफी दिनों से फल फूल रहा है हलाकि पटना सीटी का गुजरी बजा रही नहीं पटना सीटी का कई इलागा कई थानों के छेतरों में यह अड़ा लगतार चल रहा है जहां पुलिस के निशाने पर गेसिंग वास्त हैं हलाकि आप बता दें कि जो गेसिंग खेलने वाले जो लोग आये थे जो किसमत आजमाते है अपनी अपनी कि आज हम इतना लगाएंगे तो इतना पाएंगे उसमें से कई लोग गिरफ़तार कर लिया गया है साथ में कई जो है गेसिंग खेलाने वाले दस्तावेज हैं जो कूपन हो गए बुक हो गये किताब हो गये डाईडी हो गये पेन हो गये कई तरह का चीजे भ और वहां से कई लोगों को गिरफार किया है पूरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरह से भीर है पर और भीर फारवाले एरिया में भी देख रहे हैं कि किस तरह से लोगों के बीर एकठा हो गया है और यहां पर DSP-2 गौरब कुमार जो हैं जो सभी लोगों को पकर कर ले जाते नजर आ रहे हैं आप देख रहे हैं कि कि किस तरह से डॉक्टर DSP-2 गौरब कुमार जो हैं वो अपने दल बल के साथ पहुंचे थे हैं पूरे तस्वीर हमने आपको दिखाए कि पटना सीटी में जिस तरह से गेसिंग का अड़ा लगातार फल फूल रहा था और आज पटना सीटी DSP-2 गौरब कुमार ने छापा मारा है और कई लोगों को गिरफता आर कर लिया है पटना सीटी से NBC 24 के लिए अड़ील कुमार की रिपोर्ट